दोस्तों, यदि आपको रात को नींद नहीं आती है और आप बिस्तर पर करवटें बदलते रहते हो और सुबह बिल्कुल आप फ्रेश नहीं उठते हो, तो आज की वीडियो में मैं आपको पांच ऐसी ड्रिंक बताऊंगा। यदि आपने रात को सोने से पहले इनमें से कोई भी ड्रिंक पी तो आपको बहुत अच्छी नींद आएगी, आरामदायक नींद आएगी और आप बिल्कुल सुबह बिल्कुल फ्रेश उठोगे। इसमें जो सबसे पहली ड्रिंक है वो है कैमोमाइल टी, यानी कि एक कैमोमाइल हर्ब है, वो आपको कहीं भी ऑनलाइन या ऑफलाइन आराम से मिल जाती है, किसी भी आप हर जगह वो मिल जाती है, किसी भी बड़े स्टोर में मिलती है वो। आपको क्या करना है, रात को सोने से पहले एक कप गुनगुने पानी में थोड़ी सी टी डालनी है और वो पीनी है। देखिए, जैसे ही आप कैमोमाइल टी पीते हो, ये आपकी जो ब्रेन को रिलैक्स करती है, आपका माइंड शांत होता है और आप जैसे ही आपका माइंड शांत होगा, जो आपके अंदर एंजाइटी है, टेंशन है या किसी प्रकार का गुस्सा है, वो सारा ख़त्म हो जाएगा। इतनी बेस्ट ये हर्ब है और आप एक गहरी नींद में चले जाओगे। और जब आप सुबह उठोगे बिल्कुल आप फ्रेश उठोगे, कोई चिड़चिड़ापन नहीं होगा आपके अंदर, कोई गुस्सा नहीं होगा, कोई नफरत नहीं होगी, क्योंकि एक गहरी नींद बहुत ज़रूरी है। सात से आठ घंटे की नींद आपकी लाइफ के लिए बहुत ज़रूरी है। नहीं, यदि आप सात से आठ घंटे की नींद नहीं लेते हो तो इन फ्यूचर आपको बहुत सी बीमारी घेर लेगी। ये मैं आपको पर्सनल एक्सपीरियंस बता रहा हूँ, जो मेरे पास पेशेंट आते हैं उसका प्रैक्टिकल अनुभव जो मैंने किया अपनी क्लिनिक पर, वही मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूँ। सेकंड है गुनगुना दूध। देखिए, अभी भी गांव में, हमारे खुद गांव में ये है कि रात को सोने से पहले दूध पीना ही पीना है, हल्का गुनगुना दूध, और आज भी ये पिया जाता है। जैसे ही आप हल्का गुनगुना दूध पीते हो तो इससे क्या होता है, जो दूध के अंदर जो न्यूट्रिएंट हैं वो क्या करते हैं, आपका जो सीरोटोनिन हार्मोन है, सीरोटोनिन हार्मोन एक तरह का हैप्पी हार्मोन होता है, रिलैक्स हार्मोन होता है, सीरोटोनिन हार्मोन बढ़ा देगा दूध, गुनगुना दूध। तो जैसे ही आप गुनगुना दूध पियोगे तो सीरोटोनिन हार्मोन बढ़ गया, और सीरोटोनिन हार्मोन बढ़ने के बाद आपका जो माइंड है बिल्कुल रिलैक्स हो जाएगा, आपके अंदर जितने भी नेगेटिव थॉट हैं वे चले जाएंगे और आप एक गहरी नींद में चले जाओगे। तो रात को सोने से पहले थोड़ा आप जितनी आपकी कैपेसिटी है, आधा गिलास या एक गिलास, थोड़ा गुनगुना दूध आप डेली पीकर सोइए, आप देखना आपको बहुत ही गहरी नींद आएगी और अच्छी नींद आएगी। थर्ड है, थर्ड में है आपका valerian root tea. Valerian root एक हर्ब होती है, इसकी टी मिलती है मार्केट में, आराम से मिल जाती है, ऑनलाइन आप आराम से मिल जाएगी, ऑफलाइन है, आप कहीं से भी आप परचेज कर सकते हैं। ऐसा नहीं आज के समय तो ऑनलाइन का ज़माना है, हर चीज़ अवेलेबल है। तो वेलेरियन रूट टी क्या होती है, जैसे ही आप ये लेते हो इससे क्या होता है, इतनी बेस्ट हर्ब है, एक तो इसकी जो सुगंध है वो इतनी अच्छी होती है, जो इसके अंदर अरोमा निकलता है ना, जैसे ही आप ये टी पियोगे तो आपको इतनी अच्छी खुशबू आएगी आपके अंदर, जैसे ना बहुत अच्छी फूल होते हैं किसी और उस फूल में से खुशबू आती है, ऐसी इसमें से खुशबू आएगी। तो मतलब जैसे ही आप इसकी सुगंध लोगे तो इसमें इतना बेस्ट आपको लगेगा, आपको अच्छा महसूस हो जाएगा। चाहे आपके अंदर कितना भी गुस्सा हो, चिड़चिड़ा हो, नेगेटिव थॉट हो, या आप किसी बात को लेकर परेशान हो, है ना, या हो सकता है कि आपके अंदर नेगेटिव थॉट चल रहे हैं किसी के प्रति, तो वो सारे आपके दूर हो जाएंगे। इतना बेस्ट इसका अरोमा होता है, मतलब इतनी अच्छी सुगंध होती है इसकी कि आप जब आप पियोगे ना, एक कप पीने के बाद आपको इतना फ्रेश महसूस होगा, आपका सीरोटोनिन हार्मोन बढ़ेगा। और सबसे बड़ी बात है, जो ये वेलेरियन रूट टी है, ये आपका मेलाटोनिन हार्मोन भी बढ़ाती है। मेलाटोनिन हार्मोन क्या है, देखिए जितना जब हम गहरी नींद में जाते हैं तो सबसे बड़ा रोल होता है मेलाटोनिन का। मेलाटोनिन जितना रिलीज होगा उतना ही आप गहरी नींद में जाओगे, उतनी आप आरामदायक नींद लोगे और सुबह आप बिल्कुल फ्रेश उठोगे। इसलिए मैंने खुद अपना जो प्रोडक्ट है जिसका नाम मैंने फाइन स्लीप रखा है, इसके अंदर खुद मैंने मेलाटोनिन डाला हुआ है। इसके अंदर वैसे सारे हर्ब है जो मैं आपको ये बता रहा है, सारे हर्ब मैंने डाला डाले हुए हैं और मेलाटोनिन तो मैंने स्पेशली डाला हुआ है क्योंकि मेलाटोनिन जितना अच्छा रिजल्ट किसी के नहीं है। जैसे आप मेलाटोनिन लेते हो, और मेलाटोनिन के और भी फ़ायदे हैं, ऐसा नहीं है कि मेलाटोनिन के एक ये फ़ायदे हैं जो आपकी मसल्स है उसको रिलैक्स करेगा। मान के चलिए आप डेली स्पोर्ट्स का काम करते हो या कोई मेहनत का काम करते हो और आप थक जाते हो, तो आपकी जो मसल्स है उसको रिलैक्स करने में मेलाटो-, मेलाटोनिन का बहुत बड़ा रोल है। फोर्थ है टार्ट चेरी जूस। देखिए ये टार्ट चेरी जूस है, ये भी आपको ऑनलाइन आराम से मिल जाएगा, ऑफलाइन भी मिलता है, आज के समय ऐसा नहीं है। आप जब ये जूस आप पियोगे तो ये जूस पीने के बाद इसमें भी इतना, जैसे आप धीरे धीरे इसको जूस पियोगे ना, आपको खुद पता चल जाएगा कि इसके कितने बेनिफिट हैं। इसका भी वही काम है, सेरोटोनिन हार्मोन बढ़ाएगा, मेलाटोनिन हार्मोन बढ़ाएगा और आपको एक रिलैक्स स्टेट में लेकर जाएगा। मतलब आप इतनी अच्छी नींद लोगे, जैसे ही आप इसको पियोगे, पीने के बाद तुरंत गहरी नींद आ जाएगी और आप बिल्कुल एक पीसफुल नींद में चले जाओगे, कोई आपके अंदर कोई नेगेटिव थॉट नहीं रहेगी। और लास्ट है, सबसे इंपॉर्टेंट है हल्दी वाला दूध। देखिए आपने हल्दी वाला दूध मैं इसलिए कह रहा हूँ, आपने हल्दी के बारे में सबने सुना है, सबके घर में होती है। हल्दी की जो प्रॉपर्टी है वो क्या है, हीलिंग प्रॉपर्टी। मतलब किसी भी चीज़ को घाव हो या कुछ भी हो उसको भरने की प्रॉपर्टी होती है, इसलिए इसको कहते हैं गोल्डन। यदि मैं कहूँ हल्दी वाला दूध, इसका मतलब गोल्डन मिल्क। इसको मैंने गोल्डन मिल्क इसलिए बोला है कि जैसे ही आप हल्दी वाला दूध पियोगे, एक तो आपकी जो बॉडी में इन्फ्लामेशन है, इन्फ्लामेशन यदि आपके बॉडी में दर्द है, सूजन है या आपको फीवर आ रहा है तो वो ठीक हो जाएगा, सबसे बड़ी बात है। कोई आपकी जो ब्रेन में जो उथल पुथल चल रही है वो उथल पुथल शांत हो जाएगी और आप एक गहरी नींद में जाओगे।
सबसे बड़ी बात है कि जैसे ही आप गोल्डन मिल्क पीना स्टार्ट करोगे, हल्का गुनगुना दूध लेना है, उसमें थोड़ी सी आपको हल्दी डालनी है। जैसे ही आप पियोगे आप देखना इसका नींद तो आपको अच्छी आएगी, इसके और भी बेनिफिट है। आपके अंदर जो बॉडी में इन्फ्लामेशन है, आपको यदि डायबिटीज़ है, हार्ट प्रॉब्लम है, कोई भी आपको प्रॉब्लम है, आपको हल्दी वाला दूध जरूर पीना चाहिए। इसके इतने बेनिफिट है। यदि आपकी बॉडी में इन्फ्लामेशन है तो आपकी बॉडी में बीमारी ही बीमारी है, लेकिन यदि आपकी बॉडी में इन्फ्लामेशन नहीं है तो आप बिल्कुल ठीक हो, हंड्रेड परसेंट ठीक हो। तो रात को सोने से पहले आप हल्दी वाला दूध पीजिए और आप देखिए आपको गहरी नींद आएगी। इनमें से आप कोई भी सिलेक्ट कर सकते हो, आपकी, आपकी जैसी सिचुएशन है या आपको जो भी चीज़ अवेलेबल मिल रही है तो आप इनमें से कोई भी सेलेक्ट कीजिए। लेकिन आप इनमें से यदि आप स्टार्ट किया आपने तो आप देखना आपको बहुत बेनिफिट होगे, नींद तो आपको अच्छी आएगी, आपकी जो मसल्स हैं वो रिलैक्स हो जाएगी, आपको सुबह के समय थकावट नहीं होगी और आप पूरा दिन एनर्जेटिक रहोगे। किसी भी जो आप काम कर रहे हो उस काम में आपका मन लगेगा। वो तब भी कोई क्वेश्चन है या कोई बात है या आप मेरे प्रोडक्ट के बारे में जानना चाहते हो या लेना चाहते हो तो स्क्रीन पर मेरे नंबर है, मेरी वेबसाइट है, वहाँ से भी आप परचेज कर सकते हो। कोई क्वेश्चन है आप मुझे कमेंट कर सकते हो। और एक सबसे बड़ी बात है, आप, आप सीधा मुझे इंस्टाग्राम पे जाइए, डायरेक्ट मैसेज कीजिए। कोई भी क्वेश्चन है इंस्टा पर आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं डायरेक्टली आपको उसका आंसर दूंगा। Thank you very much. और जाते जाते एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर देना। Thank you very much.